Hello, good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching services YouTube channel. और आइए बात करते हैं इस वीडियो में कि loco pilot kaise bane. बिल्कुल स्टार्टिंग से बताऊंगा, तो बिल्कुल ध्यान से इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो है आपका क्वालिफिकेशन। आपकी क्वालिफिकेशन जो है वो loco pilot बनने के लिए कितनी होनी चाहिए। तो सबसे पहले है क्वालिफिकेशन आपका कितना होना चाहिए loco pilot के लिए। तो loco pilot के लिए सबसे पहले देखिए आपका टेंथ होना बेहद ज़रूरी है। टेंथ यानी कि मैट्रिकुलेशन। और टेंथ के बाद बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ट्वेल्व करना ज़रूरी है या फिर नहीं है। तो ट्वेल्व करना ज़रूरी नहीं है, अगर आप कर लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको टेंथ चाहिए और टेंथ के बाद आपका आईटीआई होना चाहिए। और आईटीआई में भी वैसा ट्रेड जो कि loco pilot बनने के लिए मान्य हो। वैसे आईटीआई में बहुत सारे ट्रेड होते हैं और कुछ पॉपुलर जो ट्रेड है जैसे कि इलेक्ट्रीशियन, फीटर, इसके अलावा आपको डीजल मैकेनिक, डीजल मैकेनिक और उसका फिर देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स, ये सब है। तो इसके बारे में हमने एक स्पेशल वीडियो में बनाऊंगा आप लोगों के ट्रेड के बारे में, तो उसमें आप लोग देख लीजिएगा। फिलहाल हम लोग बात करते हैं बिल्कुल बेसिक से। तो आपका सबसे पहले आपका टेंथ होना बेहद ज़रूरी है। टेंथ के बाद आपका आईटीआई। अब देखिए बहुत सारे लोगों का सवाल ये रहता है कि टेंथ में यानी कि आपका मैट्रिकुलेशन में कितना परसेंट आपको नंबर होना चाहिए। तो मैं आपको इसमें बता दूं कि आपको सिर्फ और सिर्फ पासिंग से ही काम चल जाएगा, ठीक है। आपका सिर्फ और सिर्फ पासिंग ही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। बहुत सारे लोग लगता है कि हमारा फिफ्टी परसेंट है होगा या फिर नहीं होगा, मेरा फोर्टी फाइव परसेंट है होगा या फिर नहीं होगा, मेरा सिक्सटी है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ पासिंग चाहिए आपका टेंथ में भी, और आपका टेंथ में भी सिर्फ पासिंग चाहिए और आईटीआई कर रहे हैं उसमें भी आपका पासिंग चाहिए। आईटीआई अगर आप नहीं करते हैं, आपके पास पहले से आप कर चुके हैं, उसमें डिप्लोमा या फिर डिप्लोमा किए हैं या फिर आपका बीटेक हो या फिर बीई हो, तब भी ये चल जाएगा। इसके अलावा आपको देखिए फ्रेशली देख लीजिए आप लोग यहाँ पे टेंथ प्लस आईटीआई या फिर इसके जगह पे डिप्लोमा, या फिर डिप्लोमा नहीं करते हैं। इसके अलावा आपको एक होता है बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग यानी कि बीई, या फिर आपका बीटेक हो वो चल जाएगा। लेकिन आपका ये सब का जो ब्रांच है वो ब्रांच स्पेशल होता है loco pilot के लिए, अगर आप उससे करते हैं तब हो पाएगा। जो कुछ पॉपुलर ब्रांच है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग। इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल से रिलेटेड, जैसे इलेक्ट्रिकल में हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स भी चल जाएगा, या फिर इसका वायरमैन भी चल जाएगा, या फिर इलेक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन होती है ब्रांच, वो भी चल जाएगी। मैकेनिकल में देखिए फिर ऑटोमोबाइल आती है, फिर ट्रैक्टर मैकेनिक होती है आईटीआई में, ये सब चलता है। इसके बारे में हमने एक विस्तार से वीडियो बनाया, आप उसको जा कर के देख सकते हैं। चलिए फिलहाल हम लोग तो ये तरह आपका क्वालिफिकेशन के बारे में। अब हम लोग देखते हैं कि और क्या सब चीज़ें चाहिए। क्वालिफिकेशन हो गई आपका टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए, और इसमें ट्वेल्व करना कोई ज़रूरी नहीं है, अगर आप कर लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। इतना ही पे आप फॉर्म डाल सकते हैं। और इतना डिग्री कंप्लीट करने के बाद आप RAILWAY की तरफ से, RRB के तरफ से वैकेंसी निकलती है। ये वीडियो बिल्कुल स्टार्टिंग में बता रहा हूँ, वैकेंसी निकलती है और वैकेंसी निकलती है RRB के वेबसाइट पे। भारत में टोटल 21 यानी कि 21 टोटल RRB के ऑफिशियली रूप से वेबसाइट है, जहाँ से RRB है, RAILWAY रिक्रूटमेंट बोर्ड है, 21 बोर्ड है, जो कि अपना अपना के अनुसार वैकेंसी निकालती है, पोस्ट निकालती है। 24, 21 जो है वो अपना अलग अलग निकालती है सीट की संख्या। और इस वैकेंसी को भरने के लिए आप लोगों से फॉर्म भरवाया जाता है, आप लोगों से फॉर्म भरवाया जाता है। और इस फॉर्म को भरने के बाद आप लोगों का एग्ज़ाम होता है। एग्ज़ाम्स में आप लोग पास हुए तो आपको आगे की प्रक्रिया होगी। सारा चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में, बिल्कुल लास्टिंग तक देखते रहिए। जब आपने फॉर्म भर दिया उसके बाद देखिए फॉर्म की जो जानकारी है वो आपको RRB की वेबसाइट से पता चलेगी, या फिर आप हमारा वीडियो लगातार देखते रहिए तो जब फॉर्म निकलेगी तो पता चल जाएगी। या फिर इसमें स्टूडेंट की संख्या जो करोड़ों में है तो जब फॉर्म निकलेगी तो आपको ज़रूर से ज़रूर पता चल जाएगी, किसी न किसी माध्यम से पता चल ही जाएगी। तो चलिए हम लोग ये फॉर्म वगैरह ये सबको बात को छोड़ते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं। और हम लोग आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करते हैं जैसे कि सबसे पहले आपकी क्वालिफिकेशन होगी। अब देखिए आपका एज लिमिटेशन जो है वो कितना होना चाहिए। नॉर्मली जो है एज जो है वो 18 से लेकर के 30 साल के बीच का होना चाहिए, जिसमें कि अगर आप एससी और एसटी कैंडिडेट हैं तो आपको 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि आप 18 साल से लेकर के 35 साल की उम्र तक फॉर्म डाल सकते हैं अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो। अगर आप हैं ओबीसी कैंडिडेट तो आप जो फॉर्म डालिएगा उसमें मिलती है आपको 3 साल के रिलैक्सेशन, जो कि आपको 30 साल और प्लस 3 साल, यानी कि आप 18 साल से लेकर के 33 साल के बीच हैं तो आप फॉर्म डाल सकते हैं। इसके अलावा जो विशेष जो भूतपूर्व सैनिक के लिए है या फिर स्टाफ के लिए, उसके लिए क्या है एज लिमिटेशन, उसके बारे में हम एक स्पेशल विस्तार से वीडियो बनाएंगे तो उसमें आप लोग देख लीजिएगा। फिलहाल ये जनरली मैंने बता दिया, आप लोग अगर इसके बीच के हैं तो आप फॉर्म डाल सकते हैं।
और 18 साल से अगर आपकी एज कम है तो आप फॉर्म नहीं डाल सकते हैं। वो जिस दिन वैकेंसी निकलती है तो उसमें एक डेट डाल देता है कि चलो एक जुलाई से पहले का नहीं होना चाहिए। तो उस टाइम आपका, अगर आप मैट्रिक किए हैं, आईटीआई किए हैं, तो आपका लगभग में अठारह साल मतलब कंप्लीट हो ही जाएगी। और वो चलिए सब चीज़ें। अब हम लोग बात कर लेते हैं ALP में होने वाले सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो देखिए इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो मैं आपको बता देता हूँ। सिलेक्शन प्रोसेस सिलेक्शन प्रोसेस देखिए ALP के लिए क्या सब है। तो सबसे पहले तो आपको आपकी जो भी क्वालिफिकेशन में फॉर्म आप डालते हैं, फॉर्म के बाद आपका एग्ज़ाम्स होता है। तो देखिए आपका एग्ज़ाम हुआ, एग्ज़ाम के बाद आपका होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी कि इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में डी भी बोलते हैं। इसके बाद आपको होता है मेडिकल टेस्ट। मेडिकल टेस्ट चलिए हम लोग इसी के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं एग्ज़ाम्स के बारे में। तो आइए हम लोग देखते हैं क्या सब होता है एग्ज़ाम्स के अंदर में। अब देखिए इसमें आपको loco pilot के लिए आपको इसमें तीन एग्जाम्स होते हैं। तीन एग्ज़ाम loco pilot होते हैं, तीन एग्ज़ाम। एक होती है C B T one, C B T two और सी बी टी थ्री। चलिए अब हम लोग जानते हैं C B T one exams क्या होती है, इसमें कितना नंबर आपको लाना पड़ता है। देखिए तीन एग्ज़ाम में सी बी टी वन के लिए हम लोग बात कर लेते हैं। सी बी टी वन एग्ज़ाम्स क्या होती है, इसमें किस तरह से आपको चाहिए होता है। ये जो एग्ज़ाम होती है ये होती है सेवेंटी फाइव मार्क्स की और इसमें आपको टाइम मिलता है सिक्सटी मिनट का आपको टाइम मिलता है, साठ मिनट का आपको टाइम मिलता है और आपको जो सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस होते हैं। इसमें आपको पासिंग के लिए पहले तो बता दिया जाता है कि आपका फोर्टी परसेंट नंबर चाहिए या फिर थर्टी फाइव परसेंट नंबर चाहिए अलग अलग कैटेगरी के लिए, लेकिन वो सब चीज़ें बिल्कुल बकवास होती है। वो बिल्कुल ये सब जो बातें हैं वो बिल्कुल बकवास होती है। फोर्टी परसेंट नंबर या फिर थर्टी फाइव परसेंट नंबर या फिर थर्टी परसेंट नंबर जो बोला कि लाओगे तो पास हो जाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। फोर्टी परसेंट नंबर तो मैक्सिमम स्टूडेंट ला ही देते हैं। तो आपको ये सिर्फ और सिर्फ ऐसा ही एक मार्क दिया हुआ है कि आपको फोर्टी परसेंट नंबर से कम नहीं होना चाहिए, ये सब ये सब कुछ नहीं। हाँ, इससे कम नहीं होना चाहिए, वो तो डिपेंड करती है कि एग्ज़ाम्स जो है उसका लेवल कितना है।
देखिए तो आप लोगों को जो नंबर आएगा वो कितना परसेंट पे आपका पासिंग होगा। तो देखिए 75 मार्क्स की ये टोटल एग्ज़ाम है और इसमें आपका जो मैथमेटिक्स है, रीजनिंग है, साइंस है, जीके है और करंट अफेयर्स है। तो देखिए सबसे पहले देखिए मैथमेटिक्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो मैथ में से और रीजनिंग में से ये जो क्वेश्चन आएगा आपको टोटल वो 50 क्वेश्चंस के अराउंड आ जाएगी, जिसमें कि थर्ड ट्वेंटी फाइव मैथ या फिर ट्वेंटी फाइव रीजनिंग या फिर थर्टी रीजनिंग और ट्वेंटी फाइव मैथ, ये दोनों में से आपका फिफ्टी मार्क्स बिल्कुल फिक्स है। उसका फिर देखिए साइंस में देखिए फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया और बायोलॉजी हो गया, तीनों मिला करके आपको पंद्रह नंबर क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद जो बच गया दस नंबर, दस नंबर में से आपका लगभग में पाँच नंबर तो कंफर्म बिल्कुल फिक्स है, पाँच से सात क्वेश्चन जो है वो करंट अफेयर्स में से पाँच से सात क्वेश्चन, और जो बच गया मतलब जीके जो पार्ट है ना उसमें से बहुत कम क्वेश्चन पूछता है या फिर नहीं के बराबर क्वेश्चन पूछता है, सिर्फ और सिर्फ दो या फिर तीन या फिर चार क्वेश्चन पूछ दिया वो काफ़ी है। तो इस तरह से आपका C B T one exam होती है और इस एग्ज़ाम को आपको सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई करना है, इस एग्ज़ाम को आपको सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई करना है। ये एग्ज़ाम सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग होती है। अब देखिए आपको क्वालिफाइंग का मतलब क्या हुआ कि इसका जो नंबर है आपका, आपका मेरिट में नहीं जुड़ेगा। क्वालिफाइंग नंबर जो होती है वो आपका मेरिट में नहीं जुड़ता है, ठीक है। क्वालिफाइंग नंबर जो है वो मेरिट में नहीं जुड़ता है। तो सी बी टी वन में आपको लगभग में आपको सिक्सटी प्लस नंबर अगर आप ला देते हैं तो आप आसानी से एग्ज़ाम को पास हो जाइएगा। चलिए ये रही आपका C B T one exam. C B T one exam के बाद, C B T one exam के बाद जो आपको है वो सी बी टी टू के लिए आपको फिर से दोबारा से आपको फॉर्म भरना होगा। और जो स्टूडेंट सी बी टी वन में जिसका रिजल्ट आएगा, C B T one exam आप जब आप दे के आइएगा तो आपका रिजल्ट निकलेगा, और इस रिजल्ट को जो भी स्टूडेंट पास होगा, जो भी स्टूडेंट पास करेगा वही स्टूडेंट आगे के एग्ज़ाम सी बी टी टू के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और वो सी बी टी टू एग्ज़ाम में बैठने के लिए फिर फॉर्म डालिएगा, फिर आपका एडमिट कार्ड आएगा, फिर आपका एग्ज़ाम सेंटर पर जा करके कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगी। तो ये रही आपकी। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं सी बी टी टू एग्ज़ाम के लिए।
C B T two exam. अब देखिए आपको C B T two exam में देखिए इसका दो पार्ट होता है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए और पार्ट बी। तो पार्ट ए और पार्ट बी इसमें क्या होती है उसके बारे में जानिए। तो C B T two exams के पार्ट ए में जो क्वेश्चन आती है वो क्वेश्चन टोटल होती है वन हंड्रेड क्वेश्चन होती है, और इसका जो सिलेबस होता है वो कुछ इस तरह से है। इसमें भी देखिए आपका मैथ है, रीजनिंग है, इसके अलावा basic science and engineering, basic science and engineering, और इसके अलावा जीए यानी कि जनरल अवेयरनेस बोला जाता है, जिसमें हम लोग इसको जीके यानी कि साइंस और जीके के रूप में हम लोग इसमें रखते हैं। करंट अफेयर्स भी इसी में शामिल हो जाती है। तो इसी के बारे में हम लोग थोड़ा सा विस्तार से बात कर लेते हैं। तो देखिए C B T two exam में जो क्वेश्चन आते रहे हैं वो आपको मैथ प्लस रीजनिंग से, मैथ प्लस मैथ और रीजनिंग में से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं वो इन दोनों को मिला करके टोटल क्वेश्चन जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं चालीस, वो क्वेश्चन आ रहे हैं चालीस। और इस चालीस क्वेश्चन के बाद आपको देखिए basic science and engineering, basic science and engineering. अब देखिए यहाँ पे ये, ये एक स्पेशल सब्जेक्ट नया में लागू किया गया है दो हज़ार अठारह के एग्जाम से, और इसमें से टोटल क्वेश्चन जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं फोर्टी, यानी कि ये सब का सिलेबस के बारे में हम लोग अगले वीडियो में बिल्कुल विस्तार से बात करेंगे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि और सब क्या सब चीज़ें हैं। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, इसके बाद आपको जो क्वेश्चन है जी के यानी कि जिसको जी ए बोला जाता है, यानी कि जी के पेपर, इसमें देखिए साइंस है, फिर देखिए जी के पेपर है, और फिर देखिए करंट अफेयर्स में। अब क्वेश्चन जो बच रहा है वो सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी, बीस क्वेश्चन, और यही तीनों में से आपको बीस क्वेश्चन लेगा। अब देखिए इसमें देखिए साइंस जो कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी हो गया साइंस में, इसका लगभग में दस क्वेश्चन बिल्कुल फिक्स है साइंस में से, और दस क्वेश्चन जो आपका जीके और करंट अफेयर्स को मिला करके देगा। और जीके जिसमें कि सब्जेक्ट आ जाती है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस या फिर बेसिक जीके, वो सब में से क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं पूछे जाते हैं। एक या फिर दो क्वेश्चन आ गया वो काफ़ी है, जबकि पहले के एग्जाम में सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन जो होते थे वो जीके में से ही होते थे। अभी सिलेबस पूरी तरह से बदल गया है। उसका फिर देखिए पाँच से सात क्वेश्चन आपका करंट अफेयर्स में से पूछ लेता है। तो ये तरह ही हमारी बात C B T two exam के पार्ट ए के बारे में। अब हम लोग जानते हैं पार्ट बी के बारे में। C B T two exam जो होती है वो पार्ट बी, पार्ट बी जो देखिए ये होती है ट्रेड टेस्ट। ट्रेड टेस्ट, अब ये ट्रेड टेस्ट क्या होती है, जब आप C B T two exam को पास करने के बाद सी बी टी टू एग्ज़ाम्स के लिए आपको जब फॉर्म भरवाया जाता है तो आपसे पूछा जाता है कि आप कौन से ट्रेड को, मतलब कि ले, आप कौन से ट्रेड में बेस्ट हो, आप कौन से ट्रेड में एग्ज़ाम देना चाहते हो। अगर आपका इलेक्ट्रिशियन है या फिर वायरमैन है या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स है, आपका भले चाहे कोई भी ब्रांच हो, लेकिन आपको कोई एक सब्जेक्ट को आपको चुनना पड़ता है। आप उसमें से कुछ भी चुन सकते हैं जो आपके पास ऑप्शन मिलेगा। तो इलेक्ट्रिकल ग्रुप के लिए इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रिशियन ट्रेड को आप लोग चुन सकते हैं या फिर वायरमैन भी चुन सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स भी चुन सकते हैं। जो भी आप चुनिएगा उसमें से आपको 75 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा और इसका पासिंग मार्क बिल्कुल फिक्स है 35%। इसमें सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई करना है, इसमें आपको 35% नंबर आपको लाना है, आपको इसको बस क्वालिफाई करना है। तो ये रही बात ट्रेड टेस्ट की। और इसके बाद, इसका बाद जो प्रक्रिया है, ट्रेड टेस्ट के बाद आपका फिर से आप C B T two exam, C B T one exam, C B T two exam को पास करते हैं। फिर सी बी टी टू एग्ज़ाम के बाद आपका रिजल्ट निकलती है। रिजल्ट के लिए, रिजल्ट के बाद आपका सी बी टी थ्री एग्ज़ाम होती है। सी बी टी थ्री एग्ज़ाम, इसी को सब लोग साइको टेस्ट बोलते हैं, सबको साइको टेस्ट बोलते हैं। और इस साइको टेस्ट में ये जो साइको टेस्ट होते हैं ये होते हैं टोटल पाँच टाइप का। ये भी होती है कंप्यूटर पे। साइको टेस्ट के बारे में एक स्पेशल वीडियो बनेगी इस चैनल पे, आप उसको देखना ना भूलें। तो ये होती है पांच टाइप की। और उस साइको टेस्ट में जो आप लोग को क्वेश्चन आते हैं वो मेमोरी टेस्ट, ब्रिक टेस्ट, ये सब चीज़ें होती है। तो इसके बारे में बिल्कुल स्पेशल वीडियो बनाएंगे, फिर आपको पता चल जाएगी। इसका जो पासिंग मार्क होती है वो होती है बयालीस परसेंट पे आपका पासिंग होती है, इसमें ना कम या ना ज़्यादा, इस ये भी क्वालिफाइंग ही होती है। तो ये तरह ही आपका ALP के एग्ज़ाम्स के बारे में सारी चीज़ें। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग देखते हैं सीबीटी। अगर आपने अगर आपने सी बी टी वन एग्ज़ाम को, सी बी टी टू एग्ज़ाम को, सी बी टी थ्री एग्ज़ाम को, तीनों को आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपका फिर से रिजल्ट निकलती है, फाइनल रिजल्ट निकलती है। रिजल्ट के बाद आपके घर तक लेटर आती है और उस लेटर में आपका जो सिलेक्शन होता है वो होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, यानी इसको हम लोग डी भी बोलते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब आपको डॉक्यूमेंट में क्या सब लगता है तो वो आपको पूरी लिस्ट वहाँ पे दी जाएगी। इसके बारे में भी मैं आपको एक स्पेशल वीडियो बना के बताऊंगा, क्योंकि loco pilot बहुत लंबा मतलब वीडियो बनेगा, तब भी ये कवर कर पाना बहुत मुश्किल है। इसलिए हम लोग जो भी इंपॉर्टेंट पार्ट है उसका हम लोग अलग अलग वीडियो बनाएंगे, आप लोग को लगातार बिल्कुल मिल जाएगी इस चैनल पे। तो देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका जो मेन है वो है आपका मैट्रिक। मैट्रिक का आपको सर्टिफिकेट चाहिए, सिर्फ और सिर्फ सर्टिफिकेट चाहिए। अगर वहाँ पे एडमिट कार्ड या फिर मार्कशीट ये सब नहीं मांगता, आपका एक फाइनल सर्टिफिकेट चाहिए, यानी कि आपका मैट्रिक का सर्टिफिकेट, उसका फिर देखिए आपका जो टेक्निकल डिग्री है उसका आपको सर्टिफिकेट, और इसके अलावा आपका जो जाति प्रमाण पत्र आपने दिया था एज रिलैक्सेशन के लिए, और वो जाति प्रमाण पत्र आपको आगे भी काम करेगा प्रमोशन वगैरह में, तो कास्ट सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा, वो भी करंट डेट में बना हुआ डीएम तक से या फिर सेंट्रल वेरीफाइड ऑफिसर द्वारा जारी किया हुआ चाहिए। चलिए ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया। अब देखिए बहुत सारे लोग सोचते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो है हमारा इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू ये सब ऐसा कुछ भी नहीं होता है, इंटरव्यू नहीं होता है, आपको वहाँ पे एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, वो सिर्फ लोग को लगता है इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू बिल्कुल भी नहीं होता है। चलिए आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया। अगर आपका डॉक्यूमेंट सब कुछ वैलिड है, सब कुछ सही है, आपने जैसा वहाँ पे बोला गया था वैसा आपने सर्टिफिकेट वहाँ पे ला के दिया है, तब आपका होता है medical test, loco pilot medical test, medical test loco pilot के लिए। अब देखिए इसका जो ए वन इसमें मांगता है, जिसमें कि आपका सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आई, यानी कि आँख। आँख आपका बिल्कुल सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए और कलर ब्लाइंड नहीं होना चाहिए। सबका अपना अपना चेक करने का तरीका होता है। और इसमें एक से दो दिन का समय लगता है, वो आपको अपने खर्चे पे जाना है, आपको होटल में रहना है जो भी सिटी में होगी, तो आपको आँख जो है बिल्कुल सिक्स बाई सिक्स चाहिए। इसके बारे में भी एक बिल्कुल बिल्कुल डिटेल से वीडियो हम बनाएंगे, तो उसको आप देख लीजिएगा।
और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपका आँख ही होता है और फिजिकली रूप से फिट होना चाहिए। छोटी मोटी प्रॉब्लम जो होती है, जैसे कि किसी का उंगली एक छोटा सा कटा हुआ है या फिर किसी का पहले से पैर का हड्डी टूटा हुआ फिर वो सही हो गया, या फिर मतलब अगर आप कोई भी काम को बिल्कुल नॉर्मली कर पा रहे हैं तो आपका इसमें नहीं रुकेगा। इसके अलावा फिर आपको जो भारी भारी बीमारी जैसे कैंसर या फिर डायबिटीज़, ये सब चीज़ें का भी आपको वहाँ पे चेक होता है और बहुत सारी चीज़ों का चेक होता है। लेकिन मेन है कि आँख, अगर आपका आँख पास हो गया और कहीं से भी आप फिजिकली रूप से हैंडीक्राफ्टेड नहीं है तब आपका हो जाएगा। और यहाँ पे बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि हाइट हमारी कितनी होती है, हाइट आपकी कम से कम कितनी होनी चाहिए, या फिर तो हाइट एक होता है, हाइट जिसका हाइट बहुत ज़्यादा छोटा है तो उसको लग रखा जाता है बौना के श्रेणी में और उसको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। तो ऐसा नहीं है, बस हर एक का जो हाइट होता है लड़कों में वो पाँच फीट से ऊपर ही होता है। तो अगर आपका इतना है तो चल जाएगा, हाइट बिल्कुल भी मैटर नहीं करता। और वहाँ पे पूछता भी नहीं कि आपका हाइट कितना है या फिर ये सब नहीं नापता है या फिर ये सब कोई मायने रखता ही नहीं। तो हमने इस वीडियो में बात किया टोटल मिला करके आप लोगों को एग्जाम के बारे में, मेडिकल के बारे में, बिल्कुल छोटा सा, और हम लोग इसके बारे में बिल्कुल डिटेल से बताएंगे। हम लोग कैंडिडेट से भी मिलवाएंगे जिसका सिलेक्शन हुआ है, तो आप लोगों को पता चल जाएगी। तो फिर उसके बाद देखिए आपका मेडिकल भी हो जाता है, फिर से एक बार मेरिट निकलती है। मेरिट के बाद बहुत सारे लोगों का सिलेक्शन एक बार में हो जाता है, सिलेक्शन एक बार में हो जाता है और बहुत सारे लोगों को सब कुछ करने के बाद भी सिलेक्शन नहीं हो पाता है, तो उन लोगों को रखा जाता है वेटिंग में। आपका किसी पेपर में नंबर कम होगा या फिर और सब स्टूडेंट से कम होगा तो आपका जो नंबर है वो बिल्कुल वेटिंग में रखा जाएगा और जब RAILWAY को ज़रूरत पड़ेगी आपकी तो आपको वहाँ पे बुला सकता है। नाइन्टी परसेंट चांस रहती है कि वेटिंग वाले का हो जाता है क्लियर, वेटिंग लिस्ट क्लियर हो जाती है। या फिर एक आप किसी और, जैसे मान लिया आप RRB चंडीगढ़ से दिए हैं और RRB दिल्ली को एकाएक ज़रूरत पड़ गई loco pilot की, तो चंडीगढ़ से वो loco pilot को दिल्ली बुला लेता है और वहाँ पे जाता है वेटिंग वाला। तो इस तरह से बहुत सारे लोगों को मैंने नौकरी होते हुए देखा है, वेटिंग वालों का भी। तो इस तरह से जब आप फिर जाते हैं आप ALP, अब देखिए आपको ALP कैसे ज्वाइन मिलेगी, तो देखिए तो अब हम लोग देख लेते हैं ALP में हम लोग को कैसे मिलेगा। तो ALP के लिए यानी असिस्टेंट loco pilot के लिए आपका मेडिकल भी क्लियर हो गया तो आपको बुलाएगा फिर से लेटर भेज करके ट्रेनिंग के लिए। ट्रेनिंग आपकी होती है छः महीने की।
छः महीने की आपकी ट्रेनिंग होती है और इस छः महीने यानी कि एक सौ अस्सी, डेढ़ सौ दिन का ट्रेनिंग होता है, डेढ़ सौ में आपका छः महीना लगभग में लग ही जाता है। इसमें आपको इलेक्ट्रिकल की और डीजल की दोनों की आपको ट्रेनिंग मिलती है और इस ट्रेनिंग के बाद आप लोगों का अपॉइंट किया जाता है। इस ट्रेनिंग के बाद आपका एग्ज़ाम होता है, वो ट्रेनिंग वाला ही एग्ज़ाम होता है, वो अपना अलग अंदर होता है कि आप लोग जो भी ट्रेनिंग किए उसका एग्ज़ाम होता है। फिर इस एग्ज़ाम को पास करने के बाद आपको असिस्टेंट loco pilot के लिए आपको इंजन पे भेज दिया जाता है। और इस एग्ज़ाम के लिए मैं बता दूं कि अगर आप वहाँ पे तो आपको जितना भी क्लासेस है सभी क्लास करना अनिवार्य होता है और फिर उस एग्ज़ाम को कोई भी स्टूडेंट फेल नहीं करता। अगर फेल करता भी तो उसको दोबारा मौका मिलता है, उसमें पास हो जाता है। तो उसके लिए कोई भी बड़ी टेंशन नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है उसके लिए बड़ी टेंशन। अब हम लोग देखते हैं आगे कि असिस्टेंट loco pilot यानी finally A L P, A L P आपको बन जाते हैं। अब आपको ALP के लिए कौन-कौन सी ट्रेन आपको मिल सकती है चलाने के लिए। सबसे पहले देखिए ALP और एलपी यानी कि loco pilot जो अपना एक्सपीरियंस पूरा कर चुके हैं उनको प्रमोशन मिल गया, वो ALP से loco pilot बन चुके हैं। तो आपका मेन काम होता है, आप हैं असिस्टेंट loco pilot, आपका मेन जो काम है वो है एलपी यानी कि सीनियर loco pilot का आपको हेल्प करना गाड़ी को चलाने में। दोनों मिलकर के ट्रेन चलाती है। ALP का क्या सा प्रमुख काम होता है और कितना दिन तक वो ALP रहता है, हम लोग इसको दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। आपको loco pilot अगर आप बनने के इच्छुक हैं, अभी आप चाहे किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं और हम loco pilot के लिए हम क्लासेस देते हैं, ऑनलाइन क्लासेस हमारी चलती है।
नहर में से भेज दिए हैं।
loco pilot के लिए हमारा ऑनलाइन क्लासेस चलती है और इस loco pilot के लिए जो हमारा ऑनलाइन क्लास, इसमें हम देते हैं MASTER NOTES और MASTER NOTES के साथ हम देते हैं smart video coaching, smart video coaching. और इस दोनों चीज़ को आप ले सकते हैं। हमारे WhatsApp पे आप कांटेक्ट करिए, हमारा WhatsApp नंबर है eight four zero six eight nine one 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 six. इस नंबर पे आप कांटेक्ट करिए WhatsApp पे, आपको वहाँ से जानकारी मिल जाएगी। और ये कोर्स जो है आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की मिल जाएगी, फिर आप आसानी से loco pilot बन सकते हैं।